अस्सलामुअलैकुम गाइस, आज की सोशल मीडिया न्यूज़ शुरू करते हैं।
मैं हूं फ़र्रुख शहजाद चौहान।
सबसे पहले हम बात करेंगे टिकटॉक की। तो जैसे कि आप जानते हैं कि कुछ दिन पहले पेशावर हाई कोर्ट ने ऑब्जेक्शनेबल वीडियोस की वजह से टिकटॉक को बैन कर दिया था, जिसके बाद अब पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी के लॉयर ने पेशावर हाई कोर्ट को इन्फॉर्म किया है कि टिकटॉक ने बैन होने के बाद पाकिस्तानी टिकटॉक से पाँच लाख ऑब्जेक्शनेबल वीडियोस को रिमूव कर दिया है। भाई जिससे हमें इस बात का अंदाज़ा होता है कि जल्द एक महीने के अंदर अंदर ही टिकटॉक जो है वो हो सकता है अनबैन हो जाए। तो टिकटॉक यूजर्स के लिए तो भाई बहुत खुशी की खबर है। नेक्स्ट न्यूज़ हमारे पास है टिकटॉकर hareem shah की। तो भाई hareem shah के ऊपर हुआ है एक हमला। इस हवाले से hareem shah ने इस्लामाबाद थाने में एक रिपोर्ट दर्ज कराई है अपने दो दोस्तों के खिलाफ, जिनका नाम है बहादुर शेर आफरीदी और आयशा नाज। hareem shah का कहना है कि इन दोनों दोस्तों ने उनके घर पे आके उनको मारने की कोशिश की, उन पे हमला किया है। इस हवाले से पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट कर दी है, देखें आगे क्या होता है। नेक्स्ट न्यूज़ हमारे पास है raza samo की। तो भाई raza samo कुछ अरसे से काफ़ी सीरियस टॉपिक्स के ऊपर वीडियोज़ बना रहे थे, जिसके ऊपर उनके फैंस का कहना था कि भाई हम आपको इस वजह से फॉलो नहीं करते कि आप सीरियस वीडियोज़ बनाएं, हम तो आपकी रोस्ट वीडियोज़ और फनी वीडियोज़ देखने के लिए आपको फॉलो करते हैं। इसके ऊपर रिएक्ट करते हुए raza samo ने अपने Instagram अकाउंट पे लिखा, जिनको फनी ओल्ड सम्मो चाहिए रुको जरा सब्र करो, स्टैंड अप की वीडियो आ रही है, हैवी प्रोडक्शन। तो भाई इससे हमें पता चलता है कि raza samo की एक ज़बरदस्त स्टैंड अप कॉमेडी वीडियो हमें जल्द देखने को मिलेगी, तो देखते हैं कब आती है। नेक्स्ट न्यूज़ हमारे पास है एप्पल की। तो भाई एप्पल को टू मिलियन डॉलर का चालान हो गया है ब्राज़ील के अंदर, और उसकी वजह जो है वो हर एप्पल यूज़र के दिल की आवाज़ है। तो भाई एप्पल को आईफोन के साथ चार्जर ना देने के ऊपर ब्राज़ील में टू मिलियन डॉलर का चालान हो गया है। ब्राज़ीलियन गवर्नमेंट का कहना है ये हमारे रूल के ख़िलाफ़ है कि कोई भी मोबाइल बिना चार्जर के सेल किया जाए। तो भाई एप्पल जो है उसको अब वहाँ पे चार्जर प्रोवाइड करना ही पड़ेगा। अगर वो आईफोन के साथ चार्जर नहीं सेल करेगा तो हो सकता है आईफोन पे पाबंदी लगा दी जाए। नेक्स्ट न्यूज़ हमारे पास है टेस्ला की। तो भाई टेस्ला की गाड़ियों को चाइनीज़ के मिलिट्री एरियाज में खड़े होने पर पाबंदी लगा दी गई है। इस हवाले से चाइनीज़ गवर्नमेंट का और चाइनीज़ मिलिट्री का ये कहना है कि टेस्ला की गाड़ियाँ जो हैं उनके अंदर बहुत ज़्यादा कैमराज लगे हुए होते हैं जो कि हर वक्त ऑन रहते हैं, जिसकी वजह से उन्हें डर है कि हमारी जासूसी की जा सकती है। इस वजह से किसी भी मिलिट्री बेस और किसी भी मिलिट्री एरिया के अंदर टेस्ला की गाड़ी को खड़ी करने पे पाबंदी लगा दी गई है। इस हवाले से elon musk का ये कहना है कि भाई अगर टेस्ला इस किस्म की कोई भी हरकत कर रहा होता तो उसको कब का बैन कर दिया जाता। आपका इस हवाले से क्या ओपिनियन है comment कर कर ज़रूर बताएं। नेक्स्ट न्यूज़ हमारे पास है हॉलीवुड की most awaited movie Black Widow की, जो कि रिलीज़ होने जा रही थी सात मई को। अब उसकी रिलीज़ डेट आगे बढ़ा दी गई है और अब न्यू रिलीज़ डेट सामने जो आई है वो है नाइन्थ जुलाई, और ये भी कंफर्म नहीं है, ये सब डिपेंड करता है कोरोना वायरस और लॉकडाउन कंडीशंस पे। तो भाई हो सकता है अगर ये कंडीशंस बेहतर ना होए तो इसकी रिलीज डेट फिर से आगे बढ़ा दी जाए। नेक्स्ट न्यूज़ हमारे पास है lamborghini की, और भाई बड़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ है। तो भाई lamborghini ने अपनी फाइनेंशियल रिपोर्ट जारी करी है दो हज़ार बीस की। तो भाई जब दो हज़ार बीस में तमाम बिजनेसेस बंद थे, सब लोगों का नुकसान हो रहा था। तो उस दौरान lamborghini ने अपनी अट्ठावन साल की सबसे बड़ी सेल करी है। जी हाँ, lamborghini ने 2020 में अपनी सबसे ज़्यादा सेल्स की हैं और 2020 में सेल करी है lamborghini ने 7,430 गाड़ियाँ और उनका टर्नओवर रहा है 1.93 बिलियन डॉलर। बहुत बहुत बड़ी बात है यार। नेक्स्ट न्यूज़ हमारे पास है Suzuki की। तो भाई Suzuki ने भी अपनी 2020 की फाइनेंशियल रिपोर्ट जारी करी है, जिसके मुताबिक Suzuki ने 2020 के अंदर किया है 1.58 बिलियन डॉलर का लॉस। भाई बहुत ही बड़ा लॉस है और हम जानते ही हैं कि पाकिस्तान में कुछ महीने तो ऑटो इंडस्ट्री बंद ही रही थी, जिससे बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है और बहुत ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट हुई है। नेक्स्ट न्यूज़ हमारे पास है ओप्पो की। तो भाई ओप्पो ने पाकिस्तान में अपना new phone F19 Pro launch कर दिया है, जिसकी कीमत है पचास हज़ार रुपये। ये फ़ोन जो है 172 ग्राम का है और इसके अंदर हमें मिलती है 4310 एम ए एच बैटरी। तो भाई क्या आप इस फ़ोन को लेके एक्साइटेड हैं या नहीं, comment कर कर ज़रूर बताएं।
गाइस आज के लिए इतना ही। मज़ीद सोशल मीडिया न्यूज़ के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you.